नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Deepak Tripathi और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel hm coaching classes में। दोस्तों यहां पर समुच्चय जो कि UPSI के लिए बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे एक प्रश्न मैंने हर प्रीवियस ईयर सेट में देखा है। हर प्रीवियस ईयर सेट में एक प्रश्न इस टॉपिक से जरूर से जरूर आ रहा है और ढाई नंबर का एक प्रश्न है आपका। तो समझिए कि मैथ में इसकी कितनी इंपॉर्टेंस है। एक प्रश्न पूरा का पूरा और बहुत ही टफ नहीं आ रहा है, बहुत ही टफ नहीं आ रहा है। बस अगर आपको बेसिक जानकारी होगी सेट्स की यानी समुच्चय की, तो आप इन प्रश्नों को बहुत ही आसानी के साथ और पक्के तौर पर सॉल्व कर पाएंगे। अगर आपको अभी तक आपने बिल्कुल भी सेट नहीं पढ़ा है, इंटर में आपने पढ़ा होगा, उसके बाद काफी साल आपको हो गए होंगे, अगर आपको ध्यान नहीं है पूरी तरीके से, तो आज ये क्लास आपको देखनी है। जितनी भी देर की हो क्लास, जितने भी समय की क्लास बनेगी आप देखेंगे और इसी एक क्लास में आपके जितने भी सेट को लेकर के डाउट है और जितने भी UPSI में previous year question पूछे गए हैं उनको मैं यहाँ पर सॉल्व करवाऊंगा। आपको इनका कॉन्सेप्ट बताऊंगा कि कैसे आपको आसानी के साथ सॉल्व करने हैं। और सबसे बड़ी बात कि मैं आपको ये प्रश्न वेन आरेख की सहायता से समझाऊंगा और उसी की हेल्प से आप कर पाएंगे बहुत ही आसानी के साथ। तो सबसे पहले समुच्चय क्या होता है, समुच्चय क्या है, सेट, इसे इंग्लिश में क्या कहा जाता है, सेट्स कहा जाता है। तो किन्हीं आंकड़ों के समूह को ही क्या कहते हैं, समुच्चय कहते हैं। कोई भी आंकड़े हैं उनके समूह को एकत्रित कर लिया गया, क्रमबद्ध तरीके से एकत्रित किया गया, उन्हें ही क्या कहा गया, समुच्चय कहा गया। सबसे पहली बात आती है रिक्त समुच्चय क्या होता है। रिक्त समुच्चय, रिक्त का मतलब आपको नाम से ही पता चल रहा होगा कि खाली समुच्चय, रिक्त है, स्पेस, खाली जगह है। तो रिक्त समुच्चय को या तो इस तरह के कोष्ठक में जिसमें से अंदर कुछ भी नहीं होता है, इससे दर्शाया जाता है, इस तरह के कोष्ठक बना दिए जाएंगे तो इससे दिखाया जाएगा रिक्त समुच्चय को, या फिर केवल और केवल फाई बना दिया जाता है। इस फाई का मतलब होता है रिक्त समुच्चय। यहां पर आप ऐसा नहीं करेंगे कि इस तरह के कोष्ठक बनाए और उसके अंदर फाई को रख दें, ये एकल समुच्चय हो जाएगा, फिर ये रिक्त समुच्चय यहाँ पर नहीं बनेगा। यहाँ पर एक बीच में एक एलिमेंट यानी एक तत्व आ जाएगा, इसीलिए फिर यह रिक्त समुच्चय नहीं माना जाएगा। तो रिक्त समुच्चय क्या होगा, सबसे पहली बात आपको समझना है, जो कि डायरेक्ट प्रश्न में पूछा जाता है कि रिक्त समुच्चय क्या होता है, या तो फाई या फिर इस तरह के ब्रैकेट में कुछ भी अंदर नहीं होगा, ये हो जाएगा रिक्त समुच्चय। इसके बाद, इसके बाद आप समझेंगे कि उपसमुच्चय क्या होता है। उपसमुच्चय।
जैसे कोई भी उपपद होता है उसी तरीके उप समुच्चय होता है। अगर आप इसे वेन आरेख की सहायता से समझें तो आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि मान लीजिए ये कोई सेट है ए और इसका उप समुच्चय है बी, तो बी कहां पर आएगा, इसके अंदर आ जाएगा। उप समुच्चय का मतलब ही यही होता है कि बी के जितने भी तत्व हैं, बी का जितना भी एलिमेंट है, ये सारा एलिमेंट ए में भी है, है ना। यहां पर जैसे आप देखेंगे तो बी के कितने एलिमेंट, ये बी इस तरीके से ए के अंदर है, तो बी का जितना भी एलिमेंट है वो सारा का सारा ए के अंदर समाहित है। अगर आप इसे समुच्चय के रूप में देखेंगे तो मान लीजिए कुछ ऐसा आता है कि समुच्चय ए सेट कुछ ऐसा दिया जाता है, एक दो तीन चार, और यहां पर बी बराबर आपको दिया जाता है दो तीन। तो ये बी क्या है, ये बी ए का उप समुच्चय है। अगर बी में आप देखेंगे तो ये दो और तीन, दो और तीन जो कि ए में है, ये आपको बी में भी मिल जाएगा। इसलिए इसे क्या कहा गया, उप समुच्चय। और इसे कैसे दर्शाया जाता है, इसे ऐसे लिखा जाता है, ए का उप समुच्चय क्या है, बी है। इस तरह से इसे दर्शाया जाता है। तो यहां पर जो बी है वो प्रॉपर सबसेट है, ये उप समुच्चय है किसका, ए का, ठीक है। अब यहां पर इसके बाद अगर आप उप समुच्चय समझ चुके हैं तो इसके बाद किसकी नंबर आता है, किसका नंबर आता है, सकल समुच्चय का। उप समुच्चय किस तरह से दिखाया जाएगा, चाहे तो आप ऐसे लिखें या फिर आप इसे इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि बी उप समुच्चय है ए का, ठीक है। और इसे इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, बी उप समुच्चय है ए का। लेकिन यहां पर क्या मतलब, यहां पर मतलब क्या है, यहां पर यह मतलब है कि जो भी तत्व हैं, जो भी एलिमेंट हैं बी के, वो ए में पूरी तरीके से समाहित हैं। लेकिन ऐसा जरूरी यहां पर क्या है कि ऐसा नहीं है बिल्कुल भी कि ए के सारे तत्व बी में समाहित हों। लेकिन इस वाले में क्या है, अगर इस तरीके से दर्शाया जाएगा तो यहां पर क्या है कि बी के सारे तत्व ए में भी समाहित है, और ऐसा हो सकता है कि ए के तत्व भी बी में समाहित हो पूरे के पूरे, ठीक है। तो अगर इस तरीके का चिन्ह बनकर के आएगा तो इसे कहेंगे सबसेट, और ए को क्या बोला जाएगा यहां पर, सुपरसेट। और यहां पर, यहां पर बी को क्या बोला जाता है, प्रॉपर सबसेट, ठीक है। अब सकल समुच्चय की बात आती है तो सकल समुच्चय क्या होता है, सकल समुच्चय को यूनिवर्सल सेट बोला जाता है। यूनिवर्सल सेट यानी सकल समुच्चय, सकल का मतलब संपूर्ण। तो आप ऐसा मान सकते हैं कि मान लीजिए ये कोई यूनिवर्सल सेट है, संपूर्ण समुच्चय है यू, यूनिवर्सल सेट सकल समुच्चय को किससे दर्शाया जाता है? इसे यू से डिनोट किया जाता है और इसे आप मान सकते हैं यू। इसके अंदर जितने भी सेट बनेंगे, ए बी सी डी, जितने भी सेट बनेंगे इसी यूनिवर्सल सेट के अंदर बनेंगे, क्योंकि ये क्या है, एक संपूर्ण समुच्चय है। इसके अंदर ये बना ए और इसके अंदर ही ये बना बी। तो इस तरह से इसके अंदर ए और बी समुच्चय बनेंगे। जो इन समुच्चय के बाहर ये वाला पार्ट है, ये पूरा का पूरा क्या होगा, यूनिवर्सल सेट यानी सकल समुच्चय। सकल समुच्चय कुछ भी बोला जा सकता है, जैसे आपको ये दिया जाए कि ए बराबर है एक दो तीन चार, बी बराबर है तेईस चौबीस पच्चीस, तो क्या होना चाहिए कि ए और बी इस यूनिवर्सल सेट के अंदर आने चाहिए। यूनिवर्सल सेट आपको यह भी बोला जा सकता है कि यूनिवर्सल सेट जो है वो एक से लेकर के पच्चीस तक की प्राकृतिक संख्याएं हैं। अब एक से पच्चीस तक की प्राकृतिक संख्याओं में ये सब कुछ आ जाएगा। तो इसी तरीके से आपको यूनिवर्सल सेट कुछ भी बताया जा सकता है, यानी ये सकल समुच्चय आपको दिया जा सकता है। सकल समुच्चय क्या होता है, यूनिवर्सल सेट होता है। और वेन आरेख की आप हेल्प से समझेंगे कि यूनिवर्सल सेट में क्या हो रहा है, ए और बी दोनों के दोनों यूनिवर्सल सेट के अंदर आ रहे हैं, यानी यूनिवर्सल सेट का जितना भी पार्ट है, मान लीजिए ये यू बराबर आपको दे दिया जाए एक दो तीन से लेकर के पच्चीस तक के यहाँ पर सारे नंबर लिखे गए हैं। तो ए भी इसी में समाहित है, बी भी इसी में समाहित है, इसीलिए इसे क्या बोला गया, यूनिवर्सल सेट बोला गया है यहाँ पर, ठीक है। अब उस इसके बाद अगर आप इन तीनों चीजों को समझ चुके हैं, बस आपको बहुत ज्यादा यहाँ पर डीप में नहीं जाना है। अगर आप इन तीनों चीजों को समझ चुके हैं, इस वेन आरेख की हेल्प से समझ चुके हैं, तो बस अब आपको इन सब का मतलब मैं बताता हूं और फिर UPSI में आए हुए क्वेश्चंस को मैं सॉल्व करवाता हूं इसी वेन आरेख की हेल्प से, या फिर जो मैंने आपको ये बताया है एलिमेंट वाले इस मेथड से आपको मैं समझाऊंगा, ठीक है। यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ है, ए और ये यू जैसा निशान बना रहता है, इसे बोला जाता है यूनियन, ए यूनियन बी, है ना, इसे क्या बोला जाता है, ए यूनियन बी। और इस ए यूनियन बी का मतलब क्या होता है, इसे मैं आपको वेन आरेख की हेल्प से, इसे मैं आपको वेन आरेख की हेल्प से भी बताऊंगा। ए यूनियन बी, ये एक यूनिवर्सल या सकल समुच्चय है, आप ऐसा मान सकते हैं, इसे मैं यू से डिनोट कर रहा हूं। और यहां पर ए और बी, ये दो समुच्चय मैंने बनाए, ठीक है। एक मैंने बनाया क्या, सकल समुच्चय यू, यूनिवर्सल सेट, और यहां पर एक समुच्चय ए है, दूसरा समुच्चय है बी। अब ए यूनियन बी का मतलब क्या है, ये मैं आपको इस वेन आरेख की सहायता से और एलिमेंट लिख करके भी बताता हूं कि इसका आप मतलब क्या समझेंगे। ए यूनियन बी का मतलब है कि ए में जितने भी पार्ट हैं ये सारे के सारे तत्व, और बी में ये जो भी पार्ट है ये सारे के सारे तत्व, और इन दोनों में जो मिक्स है ये सारे तत्व भी मिला लिए जाएं, मतलब ए और बी को पूरा का पूरा इस तरीके से मिला लिया जाए तो वो क्या बन जाता है, ए यूनियन बी बन जाता है, ए यूनियन बी। इसे आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर आपको ये दे दिया जाए ए बराबर एक दो तीन चार, बी बराबर तीन चार पाँच छः, तो ए यूनियन बी का मान क्या होगा, ए यूनियन बी बराबर क्या होगा, एक दो तीन चार पाँच छः। कैसे निकालेंगे एक दो तीन चार पाँच छः? देखिए एक दो एक दो, यहां पर जो भी ए का पार्ट है, ए में कितना है एक और दो है, और बी में कितना है पांच और छह है, और इन दोनों में क्या है तीन और चार है। तो इस तरीके से आप कैसे निकालेंगे ए यूनियन बी, एक दो तीन चार पांच छह। अगर यहां पर आपसे एलिमेंट की संख्या पूछ ले, तत्वों की संख्या पूछ ले कि इसमें कितने तत्व हैं, तो बस आप ऐसे गिन लेंगे एक दो तीन चार पांच छह। कितने तत्व हैं इसमें, छह तत्व हैं। इसमें जो तत्व हैं, तत्वों की संख्या छह, क्योंकि इसकी भी आपको जरूरत आगे पड़ने वाली है, ठीक है। ये होता है ए यूनियन बी का मतलब। इसे आप वेन आरेख से भी अच्छी तरीके से समझें और इस तरीके से भी अच्छी तरीके से समझ लें कि ए यूनियन बी का मतलब क्या होता है। और इसके बाद जो ये बना हुआ है, अब यहां पर ए यूनियन बी का मतलब क्या है, आप ऐसे समझ लेंगे कि ये पूरा का पूरा क्या है, ए यूनियन बी। और जो ये बना है ऐसे नीचे की तरफ इसका मुंह है, इसे बोला जाता है इंटरसेक्शन, ए इंटरसेक्शन बी। यहां पर क्या लिखा गया है, ए इंटरसेक्शन बी। और ए इंटरसेक्शन बी का मतलब क्या होता है, इसे भी एक बार वेन आरेख से समझते हैं। ए इंटरसेक्शन बी का मतलब क्या होता है, ये एक सकल समुच्चय है यानी यूनिवर्सल सेट यू, इसके अंदर मैंने बनाया ए और बी, ए बी। इंटरसेक्शन का मतलब है कि ए और बी में जो भी पार्ट कॉमन है, जो भी पार्ट यहां पर ए और बी में कॉमन है, केवल इस पार्ट को क्या कहा जाएगा, ए इंटरसेक्शन बी। अगर आप इसे उस तौर से समझे तो क्या हो जाएगा, ए बराबर एलिमेंट आपको क्या क्या दिए गए, एक दो तीन चार, बी बराबर अगर आपको दिया जाए तीन चार पाँच छः, तो यहां पर ए इंटरसेक्शन बी बराबर क्या हो जाएगा, केवल जो तत्व दोनों में कॉमन है वही आप यहां पर लिखेंगे। और कॉमन क्या क्या है, तीन और चार, तीन और चार, तो तीन चार। और यहां पर तत्वों की संख्या क्या हो जाएगी, ए इंटरसेक्शन बी में केवल और केवल दो तत्व होंगे, तो यहां पर कितने तत्व हैं, दो तत्व हो जाएंगे। ठीक है, तो ए इंटरसेक्शन बी का अर्थ क्या होता है वेन आरेख में समझिए, ए और बी में जो पार्ट कॉमन है वो क्या हो जाएगा, ए इंटरसेक्शन बी हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद आपको क्या समझना है, ए माइनस बी। तो यहां पर अगर वेन आरेख से समझेंगे तो क्या हो जाएगा, कुछ इस तरीके से बन जाएगा। ए माइनस बी का मतलब क्या होगा, अगर आपको ए माइनस बी बोला जाए, दो आपको सेट यानी समुच्चय दिए जाए, ए माइनस बी बोला जाए, एक सकल समुच्चय इसी तरीके से बनाएंगे यू, ए और बी। अब आपसे पूछा जाए ए माइनस बी, मतलब ए माइनस बी का यह है कि जो सेट ए है, जो समुच्चय ए है, इस ए में जितना भी बी वाला पार्ट है उस पार्ट को हटा दिया जाए। ए माइनस बी क्या बनेगा, इस ए में, इस वाले ए में जितना भी पार्ट ये बी का है इस पार्ट को हटा दिया जाए तो केवल कितना बचेगा, केवल ये इतना पार्ट बचेगा, और यही इतना पार्ट क्या हो जाएगा, ए माइनस बी। यही क्या हो जाएगा, ए माइनस बी हो जाएगा, और यही ए माइनस बी सेट का वेन आरेख बनेगा। अगर यहां पर उसी तरीके से लिखा जाए, ए समुच्चय है एक दो तीन चार, बी समुच्चय है तीन चार पाँच छः, तो यहां पर ए माइनस बी क्या बन जाएगा, ए समुच्चय में जितना भी पार्ट बी वाला ए में है उसे हटा दिया जाएगा। तो क्या क्या मिला, तीन और चार इस ए वाले का बी में मिला है, तो इस तीन और चार को यहां पर माइनस किया जाएगा, केवल कितना बचेगा, एक और दो। केवल समुच्चय ए में फिर क्या बचेगा, एक और दो। और तत्वों की संख्या कितनी यहां पर हो जाएगी, दो हो जाएगी। और कौन कौन से एलिमेंट बचेंगे, एक और दो बचेगा। ए माइनस बी का अर्थ यहाँ पर यह होता है, ठीक है। इसे अगर आप वेन आरेख से बनाएंगे तो क्या बनेगा, कुछ इस तरीके से बनेगा, ठीक है। अब इसके बाद ये डेल्टा पर आते हैं। ए डेल्टा बी अगर बना हुआ है तो इसका अर्थ क्या है, ए डेल्टा बी का क्या अर्थ है, है ना। तो इसके लिए भी क्या करना पड़ेगा, उसी तरीके से वेन आरेख बनाना है। एक वेन आरेख इस तरीके से बनाएंगे यू, यहां पर एक समुच्चय ए, एक B, A delta B, A delta B को और क्या लिखा जा सकता है, ए डेल्टा बी बराबर क्या होता है, इसे क्या लिख सकते हैं हम लोग, A minus B union B minus A, A minus B union B minus A. अब इसका मतलब क्या होगा, ए माइनस बी क्या होगा, यहां पर डेल्टा अगर लिखा हुआ है, ए डेल्टा बी है, तो इसका मतलब क्या होता है ये हमको समझना है। इसका मतलब क्या होता है, A minus B union B minus A. अब ए माइनस बी क्या होगा, इस ए वाले से बी को हटा दिया जाएगा तो केवल कितना बचेगा, ये इतना पार्ट बच जाएगा। और b माइनस ए क्या होगा, इस b वाले से जितना पार्ट a का है वो हटा दिया जाएगा तो केवल कितना बचेगा, कुछ ऐसे बच जाएगा। अब ये इनका यूनियन निकालना है। यूनियन का मतलब मैंने आपको क्या बताया था कि दोनों में जितना भी मिल रहा है सब कुछ ले लेना है, ठीक है। A माइनस बी और b माइनस ए यूनियन अगर निकालना है तो ये पार्ट हो जाएगा पूरा का पूरा, ठीक है। और इसे ही क्या बोला जाता है, ए डेल्टा बी बोला जाता है। अगर अब आपको यहां पर क्या ए दिया जाए, कितना, एक दो तीन चार, और बी आपका क्या था, तीन चार पांच छह। तो यहां पर बताइए ए माइनस बी क्या होगा, सबसे पहले क्या निकालना है, A minus B. A minus B क्या निकल करके आएगा, ए में जितना बी वाला पार्ट है वो हटा देना है, बचेगा कितना, एक और दो। और बी माइनस ए क्या निकलेगा, बी वाले में जितना ए वाला पार्ट है तीन और चार हटा दिया जाएगा, बचेगा कितना, पांच और छह, पांच छह। अब A delta B, A delta B का मतलब क्या है, इन दोनों का यूनियन निकालना है। तो ए डेल्टा बी बराबर यूनियन में क्या होगा, कुछ कॉमन हो या ना हो पूरे का पूरा लेना है। तो एक दो पांच छह, एक दो पांच छह, ये पूरा का पूरा ए डेल्टा बी में आ जाएगा। ए डेल्टा बी में क्या आ जाएगा, एक दो पांच छह। अब यहां से आप एक चीज और समझ सकते हैं कि ए डेल्टा बी को और किस तरीके से निकाला जा सकता है। तो अगर आप ए यूनियन बी निकाल लें, मतलब ये वाला पूरा पार्ट आप निकाल लें और इसमें से ये ए इंटरसेक्शन बी को माइनस कर दें। ए डेल्टा बी का एक और क्या फॉर्म बनेगा कि ए यूनियन बी आप निकाल लें, ए यूनियन बी, और इसमें से माइनस कर दें क्या, ए इंटरसेक्शन बी, तब भी वही सेम चीज आ जाएगी। क्योंकि यहां पर क्या करना है, हमको इस पार्ट का मान निकालना है और इस पार्ट का मान कैसे निकलेगा, ए यूनियन बी से पूरा का पूरा निकल आएगा। उसमें से अगर हम ए इंटरसेक्शन बी हम लोग हटा देंगे, घटा देंगे, तो क्या मिल जाएगा हमें, ए डेल्टा बी मिल जाएगा। ठीक है, इतना समझ में आया। अब इसके बाद ए इनवर्स या फिर ए डैश देखना है, इनवर्स या डैश में क्या होता है, और फिर इसके बाद हम लोग फटाफट प्रश्नों में आ जाएंगे। तो इसका वेन आरेख कैसे बनेगा, ए डेल्टा बी का कुछ ऐसे बन जाएगा। ठीक है, ए इनवर्स क्या होता है, अगर आपको किसी का इनवर्स निकालना है या ए डैश निकालना है तो समझिए इस बात को कि कैसे आप निकाल सकते हैं। ये एक समुच्चय है और ये एक समुच्चय है, ये है ए, ये है बी। अगर आपको केवल और केवल समुच्चय ए निकालना हो तो समुच्चय ए क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा हो जाएगा, ये पूरा क्या हो जाएगा, केवल और केवल समुच्चय ए हो जाएगा। लेकिन जैसे ही आप इनवर्स निकालते हैं या डैश निकालते हैं तो इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा, जस्ट अपोजिट। और ये क्या है, पूरा का पूरा सकल समुच्चय है। ये पूरा क्या है, सकल समुच्चय है, जो ये एक आयत के अंदर मैंने बना है, ये क्या है, एक सकल समुच्चय है पूरा का पूरा। और ए यहां पर इसके अंदर समुच्चय बनाया गया है। अगर ए समुच्चय है और तो ये क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा ए समुच्चय है। अगर हमें ए इनवर्स या ए डैश निकालना पड़े तो क्या होगा, इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा। अब ये पार्ट नहीं है, अगर ए डैश हमें निकालना है तो क्या हो जाएगा, इसके अलावा जितना भी है, इसके अलावा जितना भी पार्ट है वो सारा का सारा क्या हो जाएगा, ए इनवर्स हो जाएगा। इसके अलावा कितना पार्ट बचेगा, ये पूरा का पूरा क्या होगा, ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, ए इनवर्स हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि ए इनवर्स बराबर होता है यूनिवर्सल सेट यानी सकल समुच्चय माइनस ए। सकल समुच्चय माइनस ए का मान क्या होता है, ए इनवर्स या ए डैश होता है। ठीक है, अगर आप इतनी चीजें समझ चुके हैं और वेन आरेख की हेल्प से समझ चुके हैं तो अब सीधे तौर पर हम लोग आएंगे क्वेश्चंस में। एक बार और क्विक रिवाइज करते हैं। रिक्त समुच्चय का मतलब होता है फाई, और फाई का यूज क्या होता है, फाई कहां पर यूज होगा। अब जैसे मान लीजिए आपको ऐसे दे दिया जाए कि ए बराबर है एक दो तीन और बी बराबर है चार पांच छह। अब आपसे पूछा जाए कि ए इंटरसेक्शन बी का मान बताओ, तो ए इंटरसेक्शन बी में क्या है कि दोनों में कॉमन चीज होनी चाहिए, यहां पर जो कॉमन होगा वही होगा। अब इन दोनों में कुछ कॉमन दिख रहा है, कुछ भी कॉमन नहीं है यहां पर, तो ए इंटरसेक्शन बी का मान यहां से क्या आ जाएगा, फाई आ जाएगा, या फिर एक रिक्त समुच्चय कुछ इस तरीके से आप लिख देंगे, इसे भी बोला जाता है। तो यहां पर ए और बी का मान अगर इस तरीके से मिल जाए, फिर ए इंटरसेक्शन बी पूछ लिया जाए तो उसका मान क्या होगा, फाई, या फिर इस तरीके से लिख देंगे जिसे क्या बोला जाता है, रिक्त समुच्चय बोला जाता है। ठीक है, और सकल समुच्चय आपने जाना बार बार कि ये यूनिवर्सल सेट ही सकल समुच्चय होता है। उप समुच्चय क्या होता है कि ऐसा समुच्चय, ऐसा सेट जो किसी दूसरे सेट में पूर्णतः समाहित हो, वो उस सेट का उप समुच्चय कहलाता है। जैसे यहां पर बी जो है वो इस ए का प्रॉपर सबसेट कहलाएगा, उप समुच्चय कहलाएगा। ठीक है, अब आते हैं प्रश्नों में और देखते हैं कि UPSI ने किस तरीके से प्रश्न पूछे हैं और उन प्रश्नों को वेन आरेख की हेल्प से और कुछ इस तरह से भी किस प्रकार कर सकते हैं, और जो कुछ थ्योरेटिकल सीधे-सीधे तौर पर थ्योरी से क्वेश्चन पूछ लिए हैं समुच्चय के, उन प्रश्नों में क्या आंसर होगा और उन्हें किस तरीके से अटेंड करेंगे। ठीक है, चलिए प्रश्न यहां पर मैंने नोट कर लिया है और पहला प्रश्न देखेंगे क्या दिया गया है। यू को सत्तर तत्वों से सम्मिलित सकल समुच्चय मान लेते हैं। यदि ए बी इस तरह यू के उप समुच्चय हैं कि ए बराबर है बीस, बी बराबर है तीस और ए और B in A intersection B बराबर है दस, तो यहां पर ए इनवर्स या A dash intersection B dash का मान क्या होगा।
उसी तरह से करते हैं, एक बनाते हैं क्या, वेन आरेख। इस वेन आरेख में ये क्या रहेगा, यू, पूरा का पूरा सकल समुच्चय। और सकल समुच्चय यहाँ पर कितने हैं, सत्तर तत्व हैं। ये कुल मिलाकर के कितने तत्व यहाँ पर, सत्तर। और ए और बी यहाँ पर बना दिया मैंने। A intersection B, A intersection B कितने तत्व हैं, दस। ए इंटरसेक्शन बी क्या होता है, ये वाला पार्ट, यहाँ पर कितने हैं तत्व, दस तत्व हैं। और ए में कितने तत्व हैं, बीस। अगर ए में कुल बीस तत्व हैं, दस ये लिखे गए, दस यहाँ पर और लिख दिए जाए तो ए में कुल बीस तत्व हो जाएंगे, ठीक है। और बी में कितने तत्व हैं, तीस हैं। बी में यहाँ पर दस लिखे जा चुके हैं क्योंकि ये गोले बीस का ये पूरा का पूरा गोला है और दस यहाँ पर लिखे गए हैं। यहाँ पर तीस करने हैं तो यहाँ पर और कितने लिख दें, बीस अगर और यहाँ पर लिख दिए जाए तो तीस हो जाएंगे। अब बी में कुल कितने तत्व हो गए, तीस, और ए में कुल कितने तत्व हो गए, बीस हो गए हैं। निकालना क्या है, ए इनवर्स या ए डैश और इंटरसेक्शन बी डैश, इसका मान निकालना है। अगर ए डैश निकालना है तो ए डैश में क्या होगा, इस ए को छोड़कर, इस वाले गोले को छोड़ करके बाकी पूरा का पूरा, और बी वाले को जब निकालना होगा तो इस बी को छोड़ करके बाकी पूरा का पूरा। इतना समझ में आ रहा है? इनवर्स या फिर डैश का मतलब क्या होता है कि ए जितना पार्ट है इसे छोड़ करके बाकी पूरा का पूरा ए डैश का मान हो जाएगा, और बी डैश का मान इस बी वाले पार्ट को छोड़ करके पूरा का पूरा बी का मान हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर सकल समुच्चय आपको दिया जा रहा है। तो इसका मान निकालने के लिए, इंटरसेक्शन इसका निकालने के लिए जो पार्ट दोनों में कॉमन होता है वो क्या होता है, इंटरसेक्शन होता है। अगर ए को छोड़ दिया जा रहा है इस ए में और बी को छोड़ दिया जा रहा है इस बी इनवर्स में, तो ये दोनों तो छूट जाएंगे और पूरा का पूरा कॉमन पार्ट क्या होगा, इन दोनों को छोड़ने के बाद जो बचा होगा ये पूरा का पूरा पार्ट, ये पूरा का पूरा पार्ट क्या हो जाएगा, A dash intersection B dash हो जाएगा। पूरा का पूरा पार्ट कितना है, सत्तर, और यहां पर ए और बी कितने हैं, दस, बीस और बीस, चालीस। चालीस इसमें से अगर ये माइनस कर दिए जाएंगे तो ये वाला पार्ट निकल करके आ जाएगा और ये पूरा का पूरा पार्ट कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। अब बताइए ये आपको इस तरीके से समझ में आया है या फिर नहीं आया है? क्योंकि यहां पर आपको क्या निकालना था, आपको यहां पर A dash intersection B dash का मान निकालना था। तो जब ए डैश करेंगे, देखिए ए डैश करेंगे तो क्या हो जाएगा, इस ए को छोड़ करके बाकी पूरा का पूरा ए डैश में आ जाएगा।
ठीक है। और जब इस बी डैश का मान निकाला जाएगा तो इस बी डैश यानी इस बी को छोड़ करके बाकी पूरा का पूरा यहाँ पर मान आ जाएगा। इंटरसेक्शन निकालना है, दोनों में कॉमन चीज को लेना है, तो ए वाले में कितना छूटा, ये इतना पार्ट छूटा, और बी वाले में क्या क्या छूटा, ये इतना पार्ट छूटा, तो बचा कितना जो दोनों में कॉमन होगा वो ये बाहर का पूरा का पूरा एरिया बचा हुआ है। और पूरा एरिया ये सकल समुच्चय कितना है, सत्तर, ए बी मिला करके कितने हो रहे हैं, बीस दस तीस दस चालीस, इस सत्तर में चालीस को घटाया जाएगा, आ जाएगा कितना, तीस। चलिए अब अगले प्रश्न की बात करेंगे और देखिए अगला प्रश्न क्या दिया गया है। अगला प्रश्न बोला जा रहा है कि दो समुच्चयों के लिए ए यूनियन बी बराबर ए कब हो सकता है, जब बी ए का पूरक है, या फिर बी ए का उप समुच्चय है, या फिर ए बी का उप समुच्चय है, या फिर ए और बी इक्वल नहीं है, ए और बी बराबर नहीं है। तो यहां पर आपको यह बताना है। अब ए यूनियन बी का अर्थ मैंने आपको क्या बताया था, ए यूनियन बी का मतलब क्या होता है, ये है ए, ये है बी, और ए यूनियन बी का मतलब क्या होगा, ये पूरा का पूरा ए यूनियन बी का मतलब। ए यूनियन बी बराबर केवल और केवल ए कब आ सकता है, बताइए। उप समुच्चय में मैंने क्या बताया था, अगर ये ए हो और ये इसके अंदर बी आ जाए, अब यहां पर ए यूनियन बी क्या होगा, पूरा का पूरा ये ए और बी को मिला करके ए यूनियन बी हो जाएगा। और ए यूनियन बी बराबर किसके है, केवल और केवल ए के है, क्योंकि ए के अंदर ही ये बी आ गया है, तभी ये संभव है ए यूनियन बी बराबर ए, जब ये बी पूरा का पूरा इस ए के अंदर हो जाए, पूरा का पूरा बी इस ए के अंदर समाहित हो जाए, तब ये ए यूनियन बी किसके बराबर हो जाएगा, ए के बराबर हो जाएगा। और इस कंडीशन में क्या है, बी ए का उपसमुच्चय है। इसे आप कैसे लिखेंगे, इसे आप लिखेंगे बी ए का उपसमुच्चय है, इस तरह से आप इसे लिख देंगे। और यहां पर क्या सही हो जाएगा, बी ए का उपसमुच्चय है। यहां पर ऑप्शन इस तरीके से भी लिख करके आ सकता था, बी ए का उपसमुच्चय है कि बजाय ये लिख करके आ जाता कि बी इस तरह से ए का उपसमुच्चय है, या फिर यहाँ पर ए बी का उपसमुच्चय है तो यहाँ पर लिख करके आ जाता ए बी का उपसमुच्चय है, इस तरह से भी लिख करके आ सकता था। ठीक है, तो इसे आप इस तरीके से समझ सकते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न है, किसी भी दो समूहों ए और बी के लिए A intersection A union B, A intersection A union B, इसका मान क्या होगा किसी भी दो समूहों के लिए? इसका मान क्या होगा? बी होगा, जीरो होगा, ए इंटरसेक्शन बी होगा या फिर ए होगा। तो इसे भी आप किस तरीके से समझ सकते हैं। ए यूनियन बी का सबसे पहले बताइए क्या मतलब होता है। ए यूनियन बी, ए और बी पूरे का पूरा मान, ये क्या है? ए यूनियन बी है। और अब यहां पर ए लिखा हुआ है और इंटरसेक्शन लगा है। अगर अब ए यूनियन बी और ए का इंटरसेक्शन वैल्यू निकाली जाए ए के साथ, ये ए है और ये पूरा का पूरा है ए यूनियन बी। अगर इनका इंटरसेक्शन देखा जाए A intersection A union B, तो ए कितना होगा? केवल और केवल ये पार्ट होगा ए। और इंटरसेक्शन में क्या होता है, जो कॉमन पार्ट होते हैं वही लिए जाते हैं। ए और ए यूनियन बी में कॉमन पार्ट क्या है? केवल और केवल ए कॉमन पार्ट है, तो इसका मान क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा। इसे आप इस तरीके से भी समझ सकते थे कि आप ऐसे समझ लेते कि ए का मान आप कुछ ले लेते एक और दो, बी का मान ले लेते तीन और चार। अब यहां से आप बना सकते थे ए यूनियन बी का मान कितना होता, ए यूनियन बी बराबर एक दो तीन चार। अब अगर ए यूनियन बी और ए का इंटरसेक्शन आप बनाते तो इसका मान क्या होता, ए बराबर क्या था एक दो और ए यूनियन बी का मान एक दो तीन चार था। अगर इंटरसेक्शन बनाते तो जो पार्ट कॉमन है वही लिखते, इसका जब इंटरसेक्शन बनाते तो क्या लिखते, एक और दो, केवल और केवल कितना था एक और दो, यानी ये मान किसका आ जाता ए का, और ए यहां पर आपका ऑप्शन सही हो जाता। ठीक है, तो इसको आप दोनों तरीके से कर सकते थे। अब यहां पर अगला प्रश्न देखेंगे। अगले प्रश्न में बोला जा रहा है कि यदि a बराबर छह आठ तेईस उनहत्तर अस्सी और b बराबर चार आठ उनहत्तर अस्सी बयासी, ये तत्व दिए जा रहे हैं इसके अंदर एलिमेंट, और u, u बराबर u क्या है, सकल समुच्चय है, ये दिया जा रहा है एक दो तीन एक सौ पचास तक, ऐसे ही एक दो तीन चार पांच छह लिखी रहेंगी संख्याएं। और पूछा जा रहा है a यूनियन b का इनवर्स यानी ए यूनियन बी डैश अनुपात ए इंटरसेक्शन बी प्लस दस का मान क्या है, इसका जो अनुपात है ये अनुपातिक मान क्या होगा ये पूछा जा रहा है। तो ए बराबर ये दिया गया है, ए यूनियन बी बराबर आपको निकालना है। सबसे पहले क्या निकालेंगे, A union B, A union B, A union B का मान कितना निकलेगा। अब अगर ए बराबर ये दिया गया है और बी बराबर ये दिया गया है तो ए यूनियन बी में क्या होता है, ए और बी का सम्मिलित रूप ही क्या होता है, ए यूनियन बी होता है। ए यूनियन बी बराबर क्या निकल करके आएगा, चार से शुरू करेंगे, छोटी वाली संख्या से, चार छ आठ, थोड़ा सा और इधर से लिखते हैं, ए यूनियन बी बराबर चार छ आठ, आठ के बाद क्या है तेईस, उनहत्तर, तेईस के बाद उनहत्तर, फिर अस्सी, फिर बयासी। तो ए यूनियन बी में कुल कितने तत्व हैं? ए यूनियन बी में कुल तत्वों की संख्या अगर देखेंगे कितने हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात। ए यूनियन बी में कुल कितने तत्व हैं? सात है। ए यूनियन बी में तत्वों की संख्या है सात। और जो सकल समुच्चय है इसमें तत्वों की संख्या क्या है? एक दो तीन चार पांच, एक सौ पचास है। तो ये जो यूनिवर्सल सेट है, सकल समुच्चय, इसमें तत्वों की संख्या एक सौ पचास है। अब अगर ये निकालना हो A union B inverse, A union B inverse का मान क्या निकलेगा? तो मैंने क्या बताया था कि यूनिवर्सल सेट यानी सकल समुच्चय जो होता है उसमें से अगर समुच्चय को घटा दिया जाए तो समुच्चय का उल्टा जो विपरीत होता है वो निकल करके आ जाता है। ए यूनियन बी डैश क्या निकलेगा? एक सौ पचास माइनस सात, कितना आ जाएगा? एक सौ तैतालीस। एक सौ तैतालीस आया है इसका मान। अब उसके आगे क्या दिया गया है? ए इंटरसेक्शन बी प्लस दस। ए इंटरसेक्शन बी अगर निकाला जाए, ए इंटरसेक्शन बी, इसका मान क्या आएगा? तो ए इंटरसेक्शन बी में क्या होगा, जो भी यहाँ पर कॉमन टर्म है दोनों में वो लिख लिए जाएंगे। क्या क्या कॉमन है? आठ और आठ कॉमन है, तो यहाँ पर आठ कामा, तेईस कॉमन नहीं है, उनहत्तर, उनहत्तर और अस्सी, अस्सी, उनहत्तर और अस्सी भी कॉमन है, तो उनहत्तर अस्सी कॉमन हो जाएगा। ठीक है, उनहत्तर भी कॉमन हो गया और अस्सी भी कॉमन हो गया। अब यहाँ पर ए इंटरसेक्शन बी में कितने तत्व हैं? एक दो तीन, तीन तत्व हैं। और यहां पर प्लस साथ में क्या लगा है? दस लगा है। अब बस इनकी जगह पर मान रख दिए जाएंगे। ए यूनियन बी डैश का मान कितना है? एक सौ तैतालीस, एक सौ तैतालीस। ये क्या है? एक सौ तैतालीस अनुपात, यहां पर जब इसका मान रखेंगे तो ए यूनियन बी डैश का मान कितना है? एक सौ तैतालीस है। अनुपात लगा हुआ है, ए इंटरसेक्शन बी कितना है? तीन, तीन प्लस दस, तीन प्लस दस कितना होता है? तेरह। और यहां पर इसको सरल कर लिया जाएगा, तेरह एक कम तेरह और यहाँ <coughs> ग्यारह बार कितना आएगा? ग्यारह अनुपात एक इसका आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा?
ग्यारह अनुपात एक आ जाएगा। आई होप इसे आप समझ रहे होंगे और अच्छी तरीके से आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं आपसे क्या बताना चाह रहा हूं और किस तरीके से आप समुच्चय यानी set theory को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, और अगर आप बुक से देखेंगे इसका सोल्यूशन तो बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा दिया गया है, लेकिन अगर आप इसे इस तरीके से समझते हैं, अगर आप वेन आरेख को अच्छे से समझ पाए हैं तो ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा आसान होने वाला है। ठीक है, और आगे वाला प्रश्न अब देखेंगे। आगे वाले प्रश्न में दिया गया है, यदि समुच्चय P बराबर सात उन्नीस छत्तीस सैतालीस और सकल समुच्चय U बराबर एक दो तीन सौ तक ऐसे ही संख्या लिखी गई हैं है तो P डैश में तत्वों की संख्या क्या है? P डैश में तत्वों की संख्या बतानी है। तो बहुत ही आसान प्रश्न है। अगर P में तत्वों की संख्या देखेंगे तो कितनी है? एक दो तीन चार। P में तत्वों की संख्या कितनी है? चार। और सकल समुच्चय U में तत्वों की संख्या कितनी है? एक से लेकर सौ तक है, तो कितने तत्व हैं? सौ हैं। अगर P डैश में तत्वों की संख्या देखनी हो तो U minus P, P dash में तत्वों की संख्या कितनी होगी? छियानवे। सौ में से चार को घटा दिया जाएगा तो P डैश में तत्वों की संख्या कितनी हो जाएगी? छियानवे हो जाएगी। कुछ प्रश्न मैं और लिख देता हूं और उनका भी सोल्यूशन इसी क्लास में कर लेता हूं, जिससे एक ही वीडियो में ये पूरा का पूरा टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाए। ठीक है, प्रश्न मैंने फिर से लिख दिया है। यदि समुच्चय x बराबर वैल्यू दी जा रही है और समुच्चय y बराबर कुछ वैल्यू दी जा रही है और सकल समुच्चय यूनिवर्सल सेट दिया जा रहा है एक दो तीन से पांच सौ तक हो, तो x यूनियन y डैश बटे तीन माइनस x इंटरसेक्शन y की पावर सिक्स का मान बताओ। ये आपको बताना है। चलिए देखते हैं कि कैसे इसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले देखेंगे यहां पर क्या पूछा जा रहा है, x यूनियन y डैश। तो x यूनियन y पहले निकालना पड़ेगा। X यहां पर दिया गया है, y यहां पर दिया गया है, तो x यूनियन y इसका मान क्या निकलेगा? जितने भी पद यहां पर दिख रहे हैं और यहां पर दिख रहे हैं सारे के सारे यूनियन में आ जाएंगे। आठ यहां पर भी है, यहां पर भी है, तो केवल एक बार लिखा जाएगा क्योंकि दोनों में ये कॉमन है। ठीक है, उसके बाद ग्यारह, उसके बाद बीस, बीस के बाद तैतीस, तैतीस के बाद सैंतीस, सैंतीस के बाद एक सौ बारह, एक सौ बीस, एक चार सौ अस्सी।
कुल पद कितने हैं, कुल कितने अवयव हैं या कितने तत्व हैं इसमें, कितने एलिमेंट हैं। X यूनियन Y में एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, टोटल आठ अवयव हैं। तो X यूनियन Y में कितने अवयव हैं? आठ। अगर X यूनियन Y डैश निकालना हो तो इसमें क्या करेंगे कि यूनिवर्सल सेट जो भी सकल समुच्चय है उसमें कितने अवयव हैं, एक से लेकर पांच सौ तक है, तो कितने अवयव हैं? पांच सौ। यूनिवर्सल सेट में यानी सकल समुच्चय में इस समुच्चय को माइनस कर दिया जाएगा तो x यूनियन y डैश निकल करके आ जाएगा। पांच सौ में आठ घटा दिया जाएगा तो कितना आएगा? पांच सौ माइनस आठ बराबर चार सौ बानवे। कितना आ जाएगा? चार सौ बानवे आ जाएगा x यूनियन y डैश का मान। अगर x इंटरसेक्शन y निकालना है, x इंटरसेक्शन y, तो इसके लिए क्या होना चाहिए कि इन दोनों में जो भी कॉमन है वो तत्व तो यहां पर लिखे जाएंगे इंटरसेक्शन में। कॉमन क्या क्या है? आठ, बीस, बस आठ और बीस कॉमन है, है ना। तो आठ बीस, देखिए और कुछ भी इनमें कॉमन नहीं है, केवल आठ और बीस कॉमन है, बाकी सारी चीजें अलग-अलग हैं। तो आठ और बीस इंटरसेक्शन में आ जाएगा। कितने तत्व हैं? दो तत्व हैं, ठीक है। अब यहां पर इसे सॉल्व करेंगे तो x यूनियन y डैश का मान कितना है? चार सौ बानवे। यहां पर मान रखेंगे चार सौ बानवे बटे तीन माइनस x इंटरसेक्शन y का मान कितना है? दो, और दो की घात छह, दो की घात छह करेंगे तो कितना आएगा? चौसठ माइनस तीन से काटेंगे, तीन एक कम तीन, तीन छक्का अठारह, तीन चौको बारह, एक सौ चौसठ। एक सौ चौसठ में से चौसठ घटेगा कितना आ जाएगा? सौ। तो इसका मान कितना आ जाएगा? सौ आ जाएगा, ठीक है। और दूसरा प्रश्न अब देखेंगे, दूसरा प्रश्न क्या दिया गया है, एक बार इसे और ठीक से समझते हैं। यहां पर क्या क्या किया गया, सबसे पहले निकाला गया x union y। X union y में क्या होगा, जितने टर्म यहां पर आपको जितने तत्व या जितने एलिमेंट दिख रहे हैं वो सारे एलिमेंट और ये सारे एलिमेंट यहां पर लिखे होने चाहिए, क्योंकि ये इसका यूनियन जो है, यूनियन में ये भी समाहित होना चाहिए और ये भी समाहित होना चाहिए, क्योंकि इसका वेन आरेख कैसे बनेगा, x यूनियन y का, x यूनियन y का वेन आरेख बनेगा कुछ इस तरीके से। तो यहां पर जितने तत्व हैं वो भी लिखे हों, यहां पर जितने तत्व हैं वो भी लिखे हों, और जो कॉमन टर्म है जो इसमें भी लिखा है और इसमें भी लिखा है वो केवल और केवल एक बार यहां पर लिखा जाना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से लिखा। और यूनिवर्स का जो है यूनिवर्स में से अगर इस समुच्चय को घटाया जाएगा, एक्स यूनियन वाई को घटाया जाएगा तो क्या निकल करके आएगा, डैश निकल करके आएगा। तो एक्स यूनियन वाई डैश बराबर 500 माइनस आठ बराबर कितना आ जाएगा, चार सौ बानवे आ जाएगा। इंटरसेक्शन निकालेंगे, इंटरसेक्शन में इंटरसेक्शन का वेन आरेख क्या बनेगा, कुछ ऐसे बनता है। तो जो टर्म कॉमन होगी दोनों में वो क्या हो जाएगा, इंटरसेक्शन हो जाएगा। दोनों में कॉमन क्या है, आठ और बीस। आठ और बीस यहाँ पर लिखेंगे तो कितने तत्व इसमें है, दो तत्व है, और फिर यहाँ पर वैल्यू रख करके सॉल्व कर लिया जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा, सौ आ जाएगा। ठीक है, पहले वाले क्वेश्चन का आंसर आएगा सौ। दूसरा क्वेश्चन, जो दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है वो है ए और बी दो सीमित समुच्चयों को इस तरह मान लें कि ए इंटरसेक्शन बी बराबर है बारह, ए माइनस बी बराबर है चौबीस, बी माइनस ए बराबर है पैंतालीस, तो ए और बी जो समुच्चय हैं इनका मान ज्ञात करना है कि ए में कितने अवयव हैं और बी में कितने अवयव हैं। अगर हम वेन आरेख बनाएं ए और बी का, ये है ए, ये है बी, ए इंटरसेक्शन बी मान कितना दिया गया है, बारह दिया गया है। इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है, जो पार्ट दोनों में कॉमन है वो क्या होगा, इंटरसेक्शन होगा। और इसका मान कितना दिया जा रहा है, इसका मान आपको दिया जा रहा है बारह। ठीक है, A minus B, A minus B का मान चौबीस, ए माइनस बी का मतलब क्या होता है कि ए वाले में से बी का जितना पार्ट है वो हटा दिया जाए तो बचा हुआ जो शेष पार्ट है वो क्या होगा, वो इतना पार्ट इसमें बचा हुआ है, ये इतना, और इस पार्ट में कितना है मान चौबीस, इसका मान कितना होगा, चौबीस होगा। B minus A, B minus A में क्या होगा, बी वाले पार्ट में से ए का जितना भी पार्ट है ये हटा दिया जाएगा तो बचेगा कितना, केवल और केवल इतना, और इसमें से कितना मान है पैंतालीस। पूछा जा रहा है आपसे कि ए और बी ज्ञात करो, तो ए कितना होगा, ए कितना है, ये पूरा का पूरा क्या है ए, ए कितना है बारह प्लस चौबीस, तो ए बराबर क्या होगा, बारह प्लस चौबीस बराबर छत्तीस। ए का मान कितना आएगा, छत्तीस आएगा। बी का मान पूछा जा रहा है तो बी का मान क्या होगा, बी कितना है पैंतालीस ये और ये बारह, क्योंकि ये पूरा का पूरा बी है, तो पैंतालीस प्लस बारह कितना होगा, सत्तावन। ए का मान छत्तीस, बी का मान सत्तावन, बस इतना सा है इसका आंसर। ठीक है, अब इसके बाद ये तीसरा प्रश्न।
तीसरे प्रश्न में क्या है, यदि समुच्चय यू, ये क्या है, यूनिवर्सल समुच्चय यानी सकल समुच्चय, यू कितना है एक दो तीन अस्सी तक। समुच्चय P बराबर सात नौ चौबीस सत्तावन उनहत्तर, Q बराबर आठ नौ पच्चीस सत्तावन उनहत्तर, तो P intersection Q dash minus P union Q dash का मान क्या होगा ये बताना है। तो पहले क्या निकालेंगे, P intersection Q, P intersection Q का मान। P intersection Q कहां से निकाला जाएगा, P और Q से। P और Q में जो कॉमन होगा वो इंटरसेक्शन में आ जाएगा। कॉमन क्या क्या है, नौ <coughs> नौ, दोनों में कॉमन लिख लिया नौ। और क्या कॉमन है, चौबीस नहीं है यहां पर, सत्तावन और उनहत्तर कॉमन है, तो सत्तावन और उनहत्तर। टोटल कितने तत्व हैं यहां पर, एलिमेंट कितने हैं, तीन। अवयव कितने हैं यहां पर, एक दो तीन अवयव हैं P और Q में। और जो सकल समुच्चय है इसमें कितने तत्व हैं, एक से अस्सी तक है तो अस्सी तत्व हैं। यानी अगर P intersection Q dash का मान निकालें तो क्या होगा, अस्सी माइनस तीन बराबर सतहत्तर। ठीक है, इसका मान कितना आ जाएगा, सतहत्तर आ जाएगा। उसके बाद, उसके बाद क्या है, उसके बाद यहां पर आते हैं P union Q, P union Q, P union Q का मान क्या होगा, तो P union Q में जो कॉमन है जो कॉमन नहीं है सारा कुछ आना चाहिए। तो शुरुआत करते हैं छोटे से, सात आठ नौ, सात आठ नौ चौबीस पच्चीस, चौबीस पच्चीस सत्तावन उनहत्तर। टोटल कितने तत्व हैं, एक दो तीन चार पाँच छह सात। टोटल तत्व कितने हैं, सात। अगर हम इसका भी उल्टा निकालें यानी जो डैश होगा P union Q dash, क्योंकि यहां पर क्या है P union Q dash, P union Q dash का मान निकाले तो कितना होगा, अस्सी माइनस सात बराबर तिहत्तर। ठीक है, और हमें क्या निकालना है, P intersection Q dash minus P union Q dash का मान निकालना है। तो जब इसमें से सतहत्तर में से इसको घटाया जाएगा यानी तिहत्तर को घटाया जाएगा, सतहत्तर माइनस तिहत्तर कितना आ जाएगा, चार, और यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, यही चार आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में, और अगले प्रश्न में क्या दिया गया है, यदि समुच्चय ए बराबर कुछ दिया जा रहा है, समुच्चय बी बराबर दिया जा रहा है, पूछा जा रहा है समुच्चय ए इंटरसेक्शन बी का मान क्या होगा, ए इंटरसेक्शन बी का मान आपको निकालना है।
तो समुच्चय ए जो दिया जा रहा है ये किसमें है? क्यूब में दिया जा रहा है। एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, चार का क्यूब। सबसे पहले इनके क्यूब को सॉल्व किया जाएगा। क्यूब को सॉल्व किया जाएगा कितना हो जाएगा? एक, दो का क्यूब सॉल्व किया जाएगा आठ, तीन का क्यूब सत्ताईस, चार का क्यूब चौसठ। और बी, बी में क्या है? स्क्वायर दिया जा रहा है। एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर, इस तरीके से। तो एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर चार, चार का स्क्वायर सोलह, आठ का स्क्वायर चौसठ। बस एक दो तीन चार, चार अवयव यहां पर भी दिए जा रहे हैं। ए इंटरसेक्शन बी का मान पूछा गया, A intersection B, A intersection B का मान क्या होगा? जो दोनों में कॉमन हो। दोनों में कॉमन क्या है? एक और एक यानी एक, चौसठ और चौसठ यानी चौसठ। ए इंटरसेक्शन बी का मान कितना हो जाएगा? एक और चौसठ हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद ये लास्ट प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि ए इंटरसेक्शन बी में अवयवों की यानी तत्वों की संख्या बताएं। अगर आपने वीडियो को यहां तक देखा है और आपको ये वीडियो समझ में आया है तो ये प्रश्न आपके लिए है। इस प्रश्न को आपको होमवर्क के लिए रखना है और होमवर्क आपको कमेंट करके इसका बताना है कि इस प्रश्न में क्या उत्तर आएगा। ए यूनियन बी और ए इंटरसेक्शन बी में अवयवों की संख्या क्या होगी। ए बराबर, मैं एक बार बोल देता हूं अगर स्पष्ट रूप से आपको नहीं दिख रहा है तो ए बराबर दिया गया है छह, आठ, दस, तेईस, छप्पन, बी बराबर आठ, तेईस, इक्यावन, छप्पन, उनहत्तर। तो ए यूनियन बी और ए इंटरसेक्शन बी में अवयवों की संख्या क्या है, इसका आपको मान बताना है। यहां से मैं ये गारंटी लेता हूं कि इस क्लास से अगर समुच्चय से कोई भी प्रश्न बनता है आपकी UPSI के पेपर में तो आपके ढाई नंबर वहां से पक्के हो जाएंगे। हंड्रेड परसेंट है कि यहां से अगर समुच्चय से कोई भी प्रश्न बनता है तो आपका एक प्रश्न बिल्कुल सही होने वाला है, अगर आपने इस क्लास को ध्यान से समझा है और देखा है तो। ठीक है, और मैं आपके लिए इसी तरीके के वीडियो लाता रहता हूं, जैसा कि आप सबको पता ही है। फिर भी अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए।